नमस्कार दोस्तों, न पद मिला न सम्मान मिला, अब बुलाई जा रही है मीटिंग। अब मीटिंग मीटिंग खेला जा रहा है। अब एक्टिव मोड में नितिश कुमार नजर आ रहे हैं। पहले तो लगा कि सब कुछ बिना बोले उनको मिल जाएगा। किंग मेकर जो थे, किंग मेकर बनकर नितिश कुमार और चंद्रबाबू नायडू जो है वो उभरते हुए नजर आए। लेकिन एंड टाइम पर क्या हुआ, आज बीजेपी ने अपना स्पीकर उतार कर जो है सबको ये बता दिया कि बीजेपी की चलेगी। एनडीए में अगर किसी का दबदबा रहेगा तो वो है भारतीय जनता पार्टी का, और आज उन्होंने दिखा दिया। अब इसी को देखते सुनते हुए नितिश कुमार की भी बैठक ही शुरू हो गई है। नितिश कुमार भी आनन फानन में मीटिंग बुला रहे हैं दोस्तों, और इस मीटिंग में केंद्र सरकार से बहुत बड़ा बड़ा डिमांड किया जा रहा है, बहुत बड़ी बड़ी जो रकम है वो मांगी जा रही है। अब आपको एक एक करके खबर दिखा रही हूँ कि किस तरीके से नितिश कुमार ने क्या-क्या मांग कर दिया है और क्या बातें नितिश कुमार को लेकर कही जा रही है। कहा जा रहा है कि अब खेल जो है नितिश कुमार खेलने की तैयारी में है। मीटिंग्स में उनके नेता, उनके मंत्री, उनके विधायक, उनके सांसद जबरदस्त तरीके से नितिश कुमार से खफा नजर आ रहे हैं, क्योंकि बिहार को स्पेशल राज्य का दर्जा देने की बात बार-बार नितिश कुमार ने की है, लेकिन केंद्र सरकार की तरफ से, मोदी सरकार की तरफ से इस पूरे मामले पर हामी नहीं भरी गई, हाँ तक नहीं कहा गया है। इसको लेकर जो मीटिंग हुई है, देखिए उस मीटिंग में क्या-क्या डिमांड रख दी गई है नितिश कुमार की तरफ से। सबसे पहले मैं आपको आज तक के हवाले से आपको खबर दिखाना चाहूंगी। नितिश कुमार स्पेशल पैकेज का मांग कर रहे हैं दोस्तों, अपनी खोई हुई राजनीतिक जमीन वापस लेने की कोशिश में लगे हुए हैं। आप सभी को पता है बीजेपी वो पार्टी है जिस पार्टी के साथ गई है, जिस विपक्षी दल के नेताओं के साथ या फिर कहें क्षेत्रीय दलों के नेताओं के साथ, उनका हालत क्या हुआ है आज के टाइम पर। आपके सामने है दो ऑप्शन, आंध्र प्रदेश एक ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन उड़ीसा में बीजेडी। देख लीजिए आज उनका एक भी लोकसभा सांसद नहीं बचा है। आज वो बीजेपी के खिलाफ नजर आ रहे हैं, जो कल तक बीजेपी का साथ दे रहे थे, हर बिल पास कराने में उनके सपोर्ट में खड़े हुए थे, लेकिन आज इस तरीके से उनको साइड कर दिया गया जैसे उनका वजूद ही नहीं है। जब से लेकर अब तक पार्टी का हाल जो है वो बहुत बेहतर था, लेकिन इस बार क्या हुआ, एक सांसद नहीं है लोकसभा के अंदर नवीन पटनायक का। वही हाल आंध्र प्रदेश में भी देखने सुनने को मिला।
वाईएसआर के नेताओं का क्या हुआ, किस तरीके से उनके दफ्तर पर बुलडोजर चला, उन पर करोड़ों रुपए का घोटाला का आरोप लग रहा है। लेकिन अब आपको बता दूं कि नितिश कुमार की तरफ से बहुत बड़े-बड़े डिमांड्स जो हैं वो करने शुरू कर दिए हैं। नितिश कुमार को लेकर लोकसभा चुनाव के नतीजे आने से ठीक पहले कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा था कि उनको इंडिया ब्लॉक छोड़ने का अफसोस एक ना एक दिन ज़रूर होगा और आज उनको ये अफसोस हो रहा है। अब वो मोदी जी से पैकेज की डिमांड कर रहे हैं। अपने जो बिहार जहां पर वो मुख्यमंत्री हैं उस जगह पर वो कह रहे हैं कि उनको विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए। अब देखिए 25 एजेंडे जो हैं वो नितिश कुमार की तरफ से तैयार कर दी गई है। आज तक ने ये खबर लिखा है कि नितिश कुमार सरकार ने 25 एजेंडों पर लगाई मुहर, बिहार के लोगों को मिली कई सौगात। ये खबर जो है बताया जा रहा है कि किस तरीके से लोकसभा चुनाव खत्म होने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने शुक्रवार को एक बैठक बुलाई थी और इस बैठक में अध्यक्षता मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने की। बैठक में कुल 25 एजेंडे जो है वो तैयार किए गए हैं और इस दौरान डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और अन्य मंत्री भी वहां पर मौजूद रहे। राज्य में लोगों को बड़ी राहत देने के लिए एक लंबा एजेंडा जो है वो तैयार किया गया, जिसमें बेरोजगारी भत्ता वो जो है पंद्रह दिनों के अंदर देने की बात कही गई है। ये सारी बातें जो है इस मीटिंग में बैठकर डिस्कस किया गया है कि कैसे बैठक में बिहार सरकार ने सूबे की कॉन्टिजेंसी फंड में इजाफा करने की बात कही। राज्य सरकार के एजेंडे पर कैबिनेट मंत्रियों की तरफ से मुहर लगाई जाएगी। 2024 से 2025 में 30 मार्च 2025 तक अस्थायी रूप से 350 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 10,000 करोड़ रुपए के फैसले पर कैबिनेट की तरफ से मंजूरी ली जाएगी, ये बातें कही जा रही है। वहीं दूसरी ओर आपको ये बता दूं कि नितिश कुमार की ये भी मांग है कि इस बार बजट में केंद्र सरकार बिहार के लिए एक लाख करोड़ रुपए जारी करे। जी हाँ, बिहार के लिए जारी करे एक लाख करोड़ रुपए, नया थर्मल पावर प्लांट, नौ हवाई अड्डे, सात सरकारी मेडिकल कॉलेज, इन तमाम चीज़ों की नितिश कुमार की तरफ से डिमांड केंद्र सरकार के जरिए कर दी गई है। नितिश कुमार ने अपनी एक बैठक बुलाई जिसमें एक लाख करोड़ रुपए का पैकेज केंद्र सरकार से मांग लिया है। तो धीरे-धीरे करके नितिश कुमार जो है अब सरकार जो है मोदी सरकार उनसे तमाम चीज़ों की बातें करते हुए नजर आ रहे हैं, डिमांड करते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में नितिश कुमार को ये वाली चीज़ें मिलती है या नहीं, एक लाख करोड़ रुपए का पैकेज मिलता है या नहीं, ये देखने वाली बात है, क्योंकि अब उनके पास कुछ भी नहीं बचा है।
किंग मेकर तो वो बने, लेकिन कैसे किंग मेकर, ना उनके पास ताकत ना उनके पास पावर, बस नाम के किंग मेकर रह गए हैं। आज जिस तरीके से लोकसभा के अंदर स्पीकर पद का चुनाव हुआ और जदयू को जो उम्मीद थी उस उम्मीद पर भी आज पानी फिर गया। आज मोदी ने लोकसभा के अंदर अपने पार्टी के नेता, अपने पार्टी के सांसद को जो है ये पद फिर से सौंप दिया। तो ऐसे में नितिश कुमार का गुस्सा होना, आपा खोना, वो तो जाहिर सी बात है देखने सुनने को मिलेगा ही। साथ में देखिए किस तरीके से बीजेपी के मंत्री जो है बिहार के अंदर खेला खेल रहे हैं, कैसे जो है नितिश कुमार के द्वारा लाए गए तमाम फंड्स पर जो आ, पैसे अलॉट किए गए थे बिहार सरकार को, वो खारिज कर दिया गया है। उसको केंद्र सरकार की तरफ से, भाजपा सरकार की तरफ से खारिज कर दिया गया है। दरअसल दोस्तों, बिहार में नितिश सरकार ने 800 करोड़ रुपए का टेंडर जो है वो लागू किया था, लेकिन अब यही नितिश सरकार का जो टेंडर है वो रद्द कर दिया गया है। और मंत्री बोल रहे हैं आग बबूला होकर कि महागठबंधन की सरकार में ये सारी गड़बड़ी हुई थी, जिस वजह से इस पर कार्रवाई की जाएगी, एक्शन लिया जाएगा। अब सोचिए, नितिश कुमार और तेजस्वी यादव जब गठबंधन में थे तो नितिश कुमार मुख्यमंत्री थे, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव थे, और जो फंड रिलीज किया गया था वो नितिश कुमार के साइन से ही हुआ ना। ये तेजस्वी यादव ने अपना साइन करके तो नहीं फंड रिलीज कर दिया। तो 800 करोड़ का जो फंड था, अब वो कहा जा रहा है कि इंडिया गठबंधन की के टाइम पर इंडिया ब्लॉक में जब नितिश कुमार थे तो गड़बड़ी हुई है, इस वजह से ये फंड को साफ तौर पर जो है खारिज किया जाता है, इस फंड को जो है रोक दिया जाता है। तो इस तरीके से रोक लगा दी गई है। 350 ठेके जो थे उसमें गड़बड़ी का आरोप लगाकर ये सब कुछ रोक दिया गया और कहा गया कि कार्रवाई होगी। अब कार्रवाई किस पर होगी? नितिश कुमार के दस्तखत पर, नितिश कुमार पर कार्रवाई होगी। देखिए, आज तक लिखता है कि बिहार में पीएचईडी के 826 करोड़ का टेंडर जो है वो रद्द कर दिया गया है। महागठबंधन सरकार के 350 ठेके में थी ये सारी गड़बड़ियां, जिस वजह से इन तमाम चीज़ों को रद्द कर दिया गया है। ये बातें मंत्री जो है वो नीरज बबलू की तरफ से बयान सामने आया है, वो बयान दे रहे हैं। अब क्या नितिश कुमार पर एक्शन लिया जाएगा? तो ये तमाम चीज़ें दोस्तों इस वक्त देखने सुनने को मिल रही है। अश्विनी चौबे बार बार कह रहे हैं कि बिहार में जो 2025 में चुनाव होने वाला है विधानसभा का, तो उसमें जो है नितिश कुमार को मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाएगा, नितिश कुमार की मुख्यमंत्री पद जो है वो बीजेपी को मिलेगा। तो ऐसी तमाम बातें कही जा रही है, लगातार देखने सुनने को मिल रही है। एक तरफ नितिश कुमार किंग मेकर और दूसरी तरफ उनका सत्ता किस तरीके से कमज़ोर किया जा रहा है, उनके पावर्स को किस तरीके से कमज़ोर किया जा रहा है। दोस्तों ये सब कुछ आपके सामने दिखाई और सुनाई दोनों दे रहा है।
अब आपको ये भी बता दूं कि किस तरीके से, जी हाँ, किस तरीके से नितिश कुमार को लेकर जो है तेजस्वी यादव वो कह रहे हैं कि आप काहे बात के किंग मेकर हैं, आपके पास तो कोई पावर ही नहीं है किसी बात का। अगर किंग मेकर है तो आप बिहार को सुधारिए, बिहार में रोजगार पैदा कीजिए। जो बिहार के लोग इधर उधर भटकते फिरते हैं उस बिहार को सुधारने का कोशिश कीजिए। देखिए, तेजस्वी कहते हैं कि अगर किंग मेकर है तो अब एनडीए में नितिश कुमार की भूमिका पर तेजस्वी यादव का बयान आया है। हालांकि आपको बता दें कि तेजस्वी यादव और नितिश कुमार, जी हाँ, पहले नितिश कुमार तेजस्वी यादव को फॉलो नहीं कर रहे थे, लेकिन अब तेजस्वी यादव को नितिश कुमार फॉलो भी करने लगे हैं। सोशल मीडिया पर उनको फॉलो करते हुए नजर आ रहे हैं। तो तमाम तस्वीरें आपके सामने है। देखिए, एनडीटीवी लिखता है कि अगर किंग मेकर हैं तो अब एनडीए में नितिश कुमार की भूमिका पर तेजस्वी यादव का बयान आया है। वो कह रहे हैं कि दिल्ली जाने वाली फ्लाइट में तेजस्वी यादव बिहार के नितिश कुमार के जो साथ बैठे थे, उसके बाद जो उनकी बातचीत हुई है और बातचीत होने के बाद नितिश कुमार के साथ उनकी अहम मुद्दों पर बातचीत हुई है और कहा गया है कि अगर वाकई आप बिहार की तरक्की करना चाहते हैं तो बिहार में जो है रोज़गार लाइए, बिहार में फैक्ट्रियां लाइए, जिस वजह से आप हुए असली किंग मेकर, आप किंग मेकर का रोल निभा रहे हैं। और ऐसे में जिस तरीके से भाजपा काम कर रही है, उस काम से तो ऐसा लग रहा है कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक पिलर के तौर पर सपोर्ट किया जा रहा है कि आप एक पिलर हैं और आपने बीजेपी की कुर्सी बचाई हुई है। बाकी आपका कोई काम भारतीय जनता पार्टी में ना देखने को मिल रहा है, ना सुनने को मिल रहा है, कोई रोल दोस्तों नज़र नहीं आ रहा है। तेजस्वी यादव क्या आज देश की तमाम आवाम जो है वो यही देख रही है कि कैसे नितिश कुमार का कहीं से कहीं तक कोई रोल नज़र नहीं आ रहा है। आप इतने बड़े पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं, आपकी वजह से सरकार चल रही है और आपको क्या मिला? तो आप खुद देखिए कि बीजे बीजेपी की तरफ से टीडीपी को और जदयू को क्या मिला है? कुछ नहीं मिला है, सिर्फ और सिर्फ एक मंत्री पद देकर छोड़ दिया गया है। आज सबको लग रहा था कि ये दो जो पार्टी हैं एनडीए गठबंधन के जो हिस्सा हैं, उनमें से किसी एक पार्टी के नेताओं को स्पीकर पद पर जो है स्पीकर बैठाया जाएगा, लेकिन यहाँ पर भी मोदी जी अपनी पार्टी के नेता को बिठाते हुए नजर आए हैं। तो ऐसे में नितिश कुमार का मीटिंग करना शुरू हो गया है, लगातार वो अपने नेताओं से बात कर रहे हैं, उनके नेता भी काफ़ी खफा नजर आ रहे हैं। जिस तरीके के फैसले लिए जा रहे हैं उस फैसले को लेकर सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि वो काफ़ी नाराज़ दिखाई दे रहे हैं अपने ही नेता के खिलाफ, नितिश कुमार के खिलाफ बगावत कर सकते हैं। नितिश कुमार से जो है वो बार बार डिमांड कर रहे हैं कि आप जिस तरीके का रणनीति बनाकर चल रहे हैं, वो दिन दूर नहीं है जब आपके पार्टी के तमाम नेता आपको छोड़कर आपका, आपसे किनारा कर कर बीजेपी में शामिल हो जाएंगे, क्योंकि बीजेपी पर हमेशा यही आरोप लगा है कि जिस भी पार्टी के साथ बीजेपी गई है उस पार्टी का सत्यानाश हो गया है, सर्वनाश हो गया है, उस पार्टी का वजूद खत्म कर दिया गया है, उसको भीतर भीतर करके खा गए, जो है खोखला कर दिया गया है। तो ऐसे आरोप बार-बार भारतीय जनता पार्टी पर लगते रहे हैं। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।